आप सबने कभी ना कभी हैंड Lens यानी कि आवर्धक Lens यूज़ किया होगा, हैंड Lens. इस तरह की उसकी शक्ल होती है और इससे अगर आप कागज़ के ऊपर देखो तो ये देखो, लेटर बड़े हो गए ना, अक्षर बड़े नज़र आते हैं, तभी इसको कहते हैं आवर्धक, मतलब प्रतिबिंब को बड़ा करके दिखाने वाला Lens. दो तरह के Lens होते हैं, एक तो बीच से मोटा और किनारों से पतला, आप हाथ लगा के देखो तो महसूस होगा आपको। और इसको पकड़ोगे अवतल Lens को तो बीच में से ये पतला होगा दोनों तरफ से, लेकिन इसके किनारे मोटे होंगे। ऐसा Lens अवतल Lens, गड्ढे वाला Lens, दोनों तरफ से गड्ढे। Uttal Lens दोनों तरफ से मोटा उभरा हुआ। तो ये जो Lens हमने देखा था, ये कौन से वाला है इन दोनों में से? ये है Uttal Lens का उदाहरण। ये सभी Lens पारदर्शी होते हैं, इनके आर पार Light जा सकती है, Prakash इनके आर पार गुजर सकता है, जा सकता है, तो ये पारदर्शी वस्तुएँ कहलाती हैं। Uttal Lens Prakash की किरणों को इकट्ठा कर देता है, देखो एकत्रित करता है। और ये क्या कर रहा है? अवतल Lens ये आती हुई Prakash की किरणों को फैला रहा है। बिंब यानी वस्तु यानी मोमबत्ती की लौ, स्टैंड, स्टैंड पर ये क्या रखा गया है? क्या ये Lens है या ये दर्पण है? Lens, कौन सा Lens? सेंटर से मोटा तो ये है Uttal Lens. पर्दा, यदि बिंब को स्टैंड के नज़दीक रखा जाए, Lens के पास रखा जाए, तो कैसा प्रतिबिंब बनेगा? प्रतिबिंब बनेगा आभासी, सीधा आवर्धित, यानी कि बड़े साइज का, वस्तु से बड़ा, सीधा लेकिन नकली यानी आभासी, जिसको पर्दे पर उतारा ना जा सके। और जैसे जैसे इसको दूर रखेंगे तो ये वास्तविक बन जाएगा, यानी कि पर्दे पर उतारा जा सकेगा प्रतिबिंब, और उल्टा प्रतिबिंब होगा ये। एक और प्रयोग, बिंब यानी मोमबत्ती की लौ, सामने है ये Lens, अब की बार अवतल Lens, गड्ढे वाला, पर्दा यानी कि वाइट शीट, और सदा ही आभासी बनेगा प्रतिबिंब, यानी कि नकली, वास्तविक नहीं, ऐसा वाला जो पर्दे पर उतारा ना जा सके। सीधा प्रतिबिंब होगा, स्ट्रेट, और छोटा बनेगा साइज़ में Indradhanush. इसमें कितने वर्ण होते हैं, कितने रंग होते हैं? सात। सात रंगों का बना है ये। कौन कौन से? लाल, नारंगी यानी ऑरेंज, पीला, हरा, नीला, जामुनी, बैंगनी। इसी तरह साबुन के बुलबुले आपने देखे होंगे, उनमें भी रंग होते हैं कई सारे। ऐसे ही Prakash की किरणों में जब सीढ़ी रखोगे, सूर्य के नीचे सीढ़ी रखते हो आप, सीडी, डिस्क, कॉम्पैक्ट डिस्क, तो Prakash आएगा इससे और परावर्तित हो जाएगा, किरणें परावर्तित होंगी और आपको बहुत सारे रंग नज़र आते हैं। इससे हमें समझ में आता है कि सूर्य का Prakash अनेक रंगों का बना हुआ है, सात रंगों का बना हुआ है सूर्य का Prakash, मिश्रण है ये, विभिन्न वर्णों का मिश्रण सूर्य का Prakash. कांच का एक Prism, ऐसे तिकोना सा होता है Prism, पिरामिड जैसा Prism कांच का बना हुआ। इसको किसी अंधेरे कमरे में रखो और खिड़की में से ज़रा सी एरिया खुला हुआ हो, छोटा सा स्थान हो एरिया जहाँ से Light आ सकती हो मान लो, तो Light की Kiran ये गई गई, ठीक है, Prakash की Kiran रेखा इस पर गिर रही है, सफ़ेद Light है ये, ठीक है। तो सूर्य की Kiran कैसी होती है Prakash? श्वेत Prakash होता है इसका, श्वेत रंग का। लेकिन जब ये Prism पे गिरती है ये Kiran, तो ये छितर छितर जाती है। Prism सूर्य के Prakash की एक Kiran पुंज को सात रंगों में विभक्त कर देता है। इसका मतलब सूर्य का श्वेत Prakash सात वर्णों का बना हुआ होता है। तो यह है एक Prism. और ये क्या है? ये एक गोल Chakri है जिसको हमने कई रंगों में कलर कर दिया है, रंग कर दिया है और इसका एक लट्टू सा बना दिया है। जब आप इस लट्टू को घुमाओगे तो ये सारे रंग, सात रंग जो आपने भरे थे वो सारे नज़र ही नहीं आएंगे और आपको वाइट नज़र आएगी ये जो डिस्क है, क्योंकि जब ये सारे रंग, सात रंग मिल जाते हैं तो श्वेत वर्ण प्राप्त होता है। इस सात रंगों की डिस्क को न्यूटन की डिस्क भी कहा जाता है।
यह एक वृत्ताकार newton disc है, इसको newton disc कहते हैं और इसमें कई सारे रंग हैं। देखो Indradhanush के सात रंग, और इसको कह, जब घुमाया जाता है तो वो सातों रंग मिल जाएंगे और सफ़ेद नजर आएगी ये डिस्क। तो इसको घुमाना होता है और घुमाकर देखते हैं क्या ये सफ़ेद दिखेगी।
ये देखिए वाइट हो गई है।